दिल्ने में अखिल भारतिय आयरो विज्यान संसान यानि में सौदेशी वैक्सीन कोवाकसिन का हिूमन ट्राइल शुरू हो रहा है एम्स की डारेक्टर डॉक्टर रनदीब गुलेरिया ने कहा है कि कोरोना वैक्सीन का फेज एक के बाद एम्स दिल्ली में फेज टू का ट्राइल चल रहा है ये एक निश्क्रिय वाइरस है जिससे मानाव जीवन की रक्षा की जाने है डॉक्टर अनदीब गुलिया के मताबिक, ट्राइल में हिस्सा लेने के लिए काफी लोगों ने रेजिस्टेशन कराया है अभी तक 18 sc volunteers ने रेजिस्टेशन करा लिया है 18 से 55 साल तक के सौस्थ लोगों को ट्राइल के लिए चुना जाय गा शुरू में कुल 1125 स्वास्थ लोगों के सैंपिल लिये जाएंगे फेज बन में 375 लोगों पर ट्राइल होगा 100 स्वास्थ वॉलिंटियर्स का चुनाव किया जाएगा इसके बाद आएगा फेज टू जिसमें 12 से 65 साल के लोगों पर ट्राइल होगा एम्सके डिरेक्टर के मताबिक कोरोना वैक्सीन के ट्राइल के दौरान लोगों को कई डोस दिये जाएंगे कंट्रोल सिचुएशन में वैक्सीन की डोस दी जाएगी जिसे प्लेस्बो कहा जागा ये controlled study है वेक्सीन का डोस दिये जाने के बाद volunteers की निगरानी की जाएगा अगर कोई side effect नहीं हो रहा है तो data monitoring board इसका data तयार करेगा अगर ये लगेगा कि ये वेक्सीन सुरक्षित है तो फिर आगे step बढ़ाया जाएगा और dose की मातरा बढ़ा कर कुछ और परिक्षन किये जाएगा